Doctor Baba Saheb Ambedkar open university.
नमस्कार, मैं doctor Vanmala Baviskar, doctor Baba Saheb Ambedkar open university की ओर से चैतन्य स्टूडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। छात्रों, आज हम बीए द्वितीय वर्ष के पेपर चार के अंतर्गत विभाग पाँच की पहली इकाई छायावाद का स्वरूप और विकास की चर्चा करेंगे। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप छायावाद नामक काव्य आंदोलन तथा छायावादी काव्य का निर्माण करने वाली परिस्थितियों का को जान सकेंगे। आधुनिक हिंदी काव्य के विकास में छायावाद की सही परख और पहचान कर सकेंगे। छायावाद के चार आधार स्तंभ जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, महादेवी वर्मा, सुमित्रानंदन पंत का परिचय तथा उनके काव्य का सम्यक अर्थबोध प्राप्त कर सकेंगे। छायावाद की विषय वस्तु तथा वैचारिक पृष्ठभूमि को समझ सकेंगे। छायावाद युग में परिवर्तित रचना विधान का प्रामाणिक परीक्षण करते हुए उसकी शक्ति एवं सीमाओं का मूल्यांकन कर सकेंगे। मित्रों, आप सभी जानते हैं कि आधुनिक काल जिसे हम कहते हैं भारतेंदु युग से शुरू होता है। भारतेंदु युग 1850 से 1900 तक का जो काल है उसे भारतेंदु युग, जिसकी अगुवाई भारतेंदु जी ने की थी, मतलब भारतेंदु जो थे प्रतिनिधि कवि, प्रतिनिधि साहित्यकार माने जाते हैं भारतेंदु युग के, जिनके नाम से ही इस युग का नामकरण हुआ। तो दूसरा जो चरण है आधुनिक काल का, द्विवेदी युग 1900 ईस्वी सन से 1920 तक का जो युग है उसे द्विवेदी युग कहा जाता है। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम से इस युग का नामकरण किया गया है। और इसके बाद का जो युग है, आज जिसकी चर्चा हम करने वाले हैं इस व्याख्यान में, छायावाद, छायावादी युग 1920 से 1936 तक के कालखंड को जो है छायावाद का नामकरण दिया गया है, नामकरण किया गया है। इसके बाद प्रगतिवादी कविता, प्रगतिवाद 1936 से 1943 तक और प्रयोगवाद और नई कविता उसके बाद आई 1943 से 1960 तक। तो इस तरह से हम आधुनिक काल को विविध चरणों में बांट सकते हैं, बांटा गया है।
अब हम जबकि छायावाद की बात करने वाले हैं इस व्याख्यान के अंतर्गत तो छायावाद का अभिप्राय क्या है? छायावाद में जो है काव्यात्मक अभिव्यक्ति। जैसे कि हमने पहले बात की कि हिंदी साहित्य के, हिंदी साहित्य को मुख्यतः तीन भागों में बांटा जा सकता है, आदिकाल, मध्यकाल और आधुनिक काल। आदिकाल की समय सीमा संवत 1050 से संवत 1375 तक मानी जाती है। मध्यकाल के पूर्ववर्ती भाग को भक्तिकाल तथा उत्तरवर्ती काल को रीतिकाल नाम से जाना जाता है। भक्तिकाल की समय सीमा संवत 1375 से संवत 1700 तक तथा रीतिकाल की समय सीमा संवत 1700 से 1900 तक मानी जाती है। अब हम इसके बाद का जो युग है आधुनिक युग, इसकी बात हमने की। छायावाद का आरंभ मुकुटधर पांडे ने 1920 के अंतर्गत छायावाद का जो नामकरण है, वह कहा जाता है कि मुकुटधर पांडे ने शा, श्री शारदा में हिंदी में छायावाद शीर्षक से चार निबंध एक श्रृंखला के रूप में छपवाए थे, जो छायावाद के संबंध में सर्वप्रथम लेख है। इस प्रकार सर्वप्रथम छायावाद शब्द का प्रयोग मुकुटधर पांडे ने किया था। छायावाद को मिस्टिसिज्म के अर्थ के रूप में भी प्रयोग किया जा गया था। आरंभ में छायावाद शब्द का प्रयोग व्यंग के रूप में किया गया था, लेकिन बाद में इसे सहर्ष स्वीकार कर लिया गया। तो <clears throat> इस तरह से छायावाद का जो है नामकरण हुआ। काव्यात्मक अभिव्यक्ति, इस जो छायावाद युग के जो कवि थे, उन्होंने जो अभिव्यक्ति की शैली, उनकी जो अभिव्यक्ति थी, वह काव्यात्मक अभिव्यक्ति को स्पष्ट किया। रहस्यवाद, स्वच्छंदतावाद, उनके जो काव्य की जो विशेषता है, छायावादी का कवियों की जो विशेषता है वह भी हम आगे पढ़ेंगे। मुख्य मुख्य जो छायावाद का जब हम नाम लेते हैं तो उनके नाम के साथ ही कुछ जो है शब्द हमें याद आ जाते हैं। रहस्यवाद, स्वच्छंदतावाद, उनकी जो कविताएँ थी, स्वच्छंद कविताएँ थी। जैसे कि हम जानते हैं कि निराला ने मुक्त छंद का प्रयोग प्रवर्तन किया, तो इस तरह से जो कविताएँ थी वह स्वच्छंद थी, अल, अलंकार और छंदों से मुक्त थी। किसी भी छोटे छोटे विषय को लेकर वे लिखते थे, स्वच्छंदता से लिखते थे। रहस्यवाद, आत्मा को आत्मा और परमात्मा का मिलन और इस तरह का रहस्यवाद भावना उनके काव्य में दिखाई पड़ती थी। चित्र भाषा शैली, उनका जो वर्णन होता था, बहुत ही चित्रात्मक हुआ करता था काव्य में। तो इस तरह से उन्होंने चित्र भाषा शैली अपनाई। भावों की छाया के रूप में भी छायावाद को कहा जाता है कि छायावादी जो कविताएँ हैं इसलिए छायावादी कविताएँ कही जाती है क्योंकि उनमें भावों की छाया होती है। तो इस तरह से छायावाद का हम अभिप्राय स्पष्ट कर सकते हैं क्या है। छायावाद को बहुत सारे आलोचकों ने जो है परिभाषाएँ दी है छायावाद की। तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा जो है छायावाद को रहस्यवाद से जोड़ते हैं। वे कहते हैं, जब परमात्मा की छाया आत्मा में पड़ने लगती है और आत्मा की छाया परमात्मा में तो यही छायावाद है। नंद दुलारे वाजपेयी, ये भी बड़ी, बहुत बड़े आलोचक थे छायावादी। इन्होंने हिंदी साहित्य बीसवीं सदी पुस्तक में, उनकी ये पुस्तक है प्रसिद्ध पुस्तक, इसे आध्यात्मिक छायावाद को उन्होंने आध्यात्मिक छाया का भान कहा है। उनके अनुसार छायावाद सांसारिक वस्तुओं में दिव्य सौंदर्य का प्रत्यय है। डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह छायावाद है। तो इस तरह से मित्रों तरह तरह के आलोचक, जो बड़े बड़े आलोचक, समालोचक हुए थे उस समय, तो उन्होंने छायावाद संबंधित अपने विचार स्पष्ट किए हैं। आधुनिक साहित्य का स्वर्ण युग भी कहा गया है छायावाद को। तो छायावाद के संदर्भ में अब हम उनका, उसका अभिप्राय और परिभाषा जानने के बाद इतना हमें समझ में आता है कि छायावाद हिंदी साहित्य के रोमांटिक उत्थान की वह काव्य धारा है जो लगभग ईस्वी सन 1918 से 1936 तक की प्रमुख युगवाणी रहा, रही। जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा इस काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि माने जाते हैं, जिन्हें चार स्तंभ कहते हैं छायावाद के। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। छायावाद के नामकरण का श्रेय मुकुटधर पांडे ने को जाता है, जिसकी बात हमने की। और इस तरह से इसे साहित्यिक खड़ी बोली का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। अब छायावाद की पृष्ठभूमि। छायावाद जो है द्विवेदी युग की जो कविताएँ थी, इतिवृत्तात्मकता थी, उपदेशात्मक कविताएँ थी, इन सभी की प्रतिक्रियात्मक स्वरूप छायावाद जो था, छायावाद का उद्भव हुआ।
इतरी इतिवृत्तात्मकता के विरुद्ध सूक्ष्म भावनाओं की प्रतिष्ठा, सूक्ष्म के स्थूल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह था इस काव्य में। जो रीतिकालीन कवियत, कविताएँ थी जिनमें मांसल वर्णन होता था, सिर्फ़ एक ही श्रृंगार ही हमें झलकता था, श्रृंगार ही छलकता था कविताओं में। श्रृंगार की ही बात होती है, संयोग, वियोग, प्रयोग, इन सभी की बात भी श्रृंगार भी श्रृंगार का भी ज़िक्र छायावाद में तो है ही, लेकिन जो श्रृंगारिक वर्णन, जो मांसल था, रीतिकालीन कवियों ने मांसल रूप से श्रृंगारिक वर्णन किया था, उतना मांसल या कहा जा जा सकता है कि बहुत ही शुद्ध प्रेम का शुद्ध स्वरूप उन्होंने अपने काव्य में प्रस्तुत किया है छायावादी कवियों ने। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि मुक्ति की प्रबल चाह, मुक्ति नारी को सिर्फ़ एक भोग की वस्तु समझा जाता था पहले की जो कविताएँ लिख, लिखी जाती थी रीति काल में। तो जो है नारी की मुक्ति का एक मुक्ति की बात अपने काव्य में इन कवियों ने की, छायावादी कवियों ने। प्राणवान मूल्यों की प्रतिष्ठा की। जो आ, हम देखते थे कि समाज में बहुत सारी विद्रुपताएँ फैली हुई थी उस समय और हम आज़ादी के जो लिए जो है लड़ रहे थे, आज़ादी पाने की आकांक्षा थी, वो भारतेंदु काल में नवजागरण में हमें दिखाई पड़ती है और आगे चलकर जब हम निकट आ गए थे आज़ादी के और उस समय जो है प्राणवान मूल्यों की प्रतिष्ठा, देश के प्रति देश प्रेम की भावना हम देखते हैं जागो फिर एक बार कविता जो है निराला की, उसके अंतर्गत भी हम देखते हैं। जयशंकर प्रसाद की राष्ट्र को संबोधित करती हुई कविताएँ, उनके नाटकों के अंदर के गीत जो हमारे रोम रोम में देशभक्ति भर देते थे, ऐसे गीत लिखे गए। तो छायावाद जो था उसकी पृष्ठभूमि हम कह सकते हैं उस पर पाश्चात्य साहित्य का भी प्रभाव देखा जा सकता है। तो सामाजिक वैषम्य के विरोध स्वरूप भी जो है छायावाद का उद्भव हुआ। तो ये सारे जो थे पृष्ठभूमि जो तैयार हुई छायावाद के लिए, इसकी हमने चर्चा की। अब छायावाद कालीन परिस्थितियाँ। प्रथम विश्व युद्ध 1914 से 1918 के समाप्ति के समय राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्थितियों में बदलाव आया था। पहले जो थे कवि जो थे खुलकर लिख नहीं सकते थे, अपनी बात कह नहीं सकते थे। अंग्रेज़ों को उन पर बहुत ही दबाव रहा करता था। कुछ भी अगर लिख दिया और अंग्रेज़ों को जो पसंद नहीं आया तो वो जो थे जब्त कर लेते थे उनकी कवियों की रचनाएँ, उनका लिखना जो है मुश्किल हो जाता था। तो ऐसे में जो था थोड़ा थोड़ा बदलाव आ रहा था।
1916 में गांधी जी की का भारत में आगमन जागरूकता उस समय जो है आज़ादी की लड़ाई हम लड़ रहे थे और बहुत सारे जो समाज सुधारक हमारे अरविंद हैं, महर्षि अरविंद, ये सारे जो रविंद्रनाथ टैगोर, उनका गीतांजलि आया था उसी समय। और इस तरह के जो बदलाव हुए तो उसका प्रभाव जो है छायावाद जो है, छायावादी कवियों पर पड़ा। और उन्होंने मुक्त स्वतंत्र होकर लिखना प्रारंभ किया और देश की जनता को जगाने के प्रयत्न किए। गांधी जी का असहयोग आंदोलन, उससे भी कई कवि और लेखक जुड़े। तो यूरोप के स्वच्छंदतावादी साहित्य का प्रभाव भी जो है हमारे छायावादी कवियों पर देखा जा सकता है। और नवीन शिक्षा पद्धति ने भी बहुत जागरूकता हमारे जो युवक थे उस समय उनमें फैलाई थी, उनके विचारों में बदलाव लाया था। तो इस तरह छायावाद में जो थी, छायावाद दिन काल था, उस समय की परिस्थितियाँ थी। हिंदी साहित्य पर बांग्ला साहित्य का भी प्रभाव उस समय जोरों शोरों से पड़ा था। बांग्ला साहित्य की बहुत सारी जो कविताएँ या फिर साहित्यिक सारी कृतियाँ जो थी, वह अनुवाद होकर हिंदी में आ रही थी। और उससे जो है साहित्यकार कवियों को प्रेरणा मिल रही थी। छायावाद की प्रमुख विशेषताएँ हम देखते हैं तो अभिव्यक्ति की भावना, जो मनुष्य, छायावाद की जो कविताएँ थी वो मानव मन को छूने वाली थी। एक मनुष्य की अभिव्यक्ति की भावना थी उसमें, चाहे वह कोई सुख की अनुभूति हो, दुख की अनुभूति हो या कोई भी अवस्थाएँ हो, तो उसकी अभिव्यक्ति की भावना थी उन कवि कवियों में। रूढ़ियों से मुक्ति, रूढ़ी से जो चली आ रही थी परंपरा, छंदबद्ध कविताएँ, अलंकार से सराबोर कविताएँ या फिर श्रृंगार वर्णन से भरी पड़ी कविताएँ या फिर उपदेशात्मक कविताएँ, ये सारी जो रूढ़ियाँ चल रही थी कवि साहित्य में, तो वो सारी जो रूढ़ियों से मुक्त कविताएँ रची जा रही थी। रहस्यवाद बहुत ही महत्वपूर्ण जो महादेवी वर्मा की मुख्य रूप से कविताएँ हैं उनमें देखा जा सकता है। तो ऐसे रहस्यवादी भावनाएँ थी उन कवियों में। प्रकृति का बहुत ही मनोरम चित्र चित्रण छायावादी कवियों ने किया है। विशेषकर सुमित्रा नंदन पंत जो प्रकृति के चितेरे कहे जाते हैं, उन्होंने प्रकृति का सुंदर वर्णन अपनी कवियों में, कविताओं में किया है। प्रकृति का मानवीकरण हम कह सकते हैं इन कवियों ने किया। प्रकृति के माध्यम से, प्रकृति और पर्यावरण की बातें उन्होंने अपने काव्य में की। प्रकृति के माध्यम से मानव जीवन को जोड़ा।
नारी स्वतंत्र की भावना, जो नारी जकड़ी हुई थी बंधनों से, रूढ़ियों और परंपराओं से जो थी जकड़ी हुई थी नारी तो उस नारी को स्वतंत्र किया इन कवियों ने अपनी कविताओं में सम्मान सूचक, सम्मान दिलाया नारी को और नारी का भी विशेष स्थान इनकी कविताओं में हम देख सकते हैं। एक उसकी नारी की एक अलग पहचान इन कवियों ने बनाई। राष्ट्रीय भावना इस छायावादी जो कवि थे, उन कवियों में जो प्रमुख विशेषता रही उनके कविताओं की, वह राष्ट्रीय भावना राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत थी। राष्ट्रीय उस समय जो था आज़ादी के लिए हम लड़ रहे थे सब तरफ़ जो था, ज़रूरत थी कि सभी के अंदर एक राष्ट्र भाव, एक देश के प्रति प्रेम, देश के प्रति देशभक्ति जगे, इसका प्रयत्न इन कवियों ने भरपूर किया। तो व्यक्तिवाद की प्रधानता भी हम इन छायावादी कव्य, काव्य में व्यक्तिवाद की प्रधानता थी। शायद आधुनिक युग की अनेक समस्याओं के कारण व्यक्तिवाद का जन्म हुआ। छायावादी काव्य में किसी जाति, महाजाति के सुख दुख की नहीं, अपितु साधारण व्यक्ति के सुख दुख की बात थी। कवि अपनी कविताओं की विषय वस्तु की खोज बाहर से नहीं, अपितु अपने भीतर से करता है। इसलिए छायावादी काव्य में कहीं कहीं अहम भावना की अति है, परंतु यह अहम भाव असामाजिक नहीं है, इसमें सर्व मिला हुआ है। इस कविता में कवि का रोना या हंसना का व्यक्तिगत नहीं, अपितु प्रत्येक संघर्षरत व्यक्ति का सोना हंसना है। जैसे कि हम कहते हैं, निराला ने निराला ने कहा है, मैंने मैं शैली अपनाई, देखा सब दुखी निज भाई। तो इस तरह से जो है छायावादी कवि जो है, उनकी जो अपनी जो अपने जो दुख थे वो व्यक्तिगत नहीं थे, पूरे समाज के थे। मानवतावाद भी छायावाद का सबसे उज्जवल, बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता रही है। वह युग वास्तव में विश्व युद्ध और मानवतावाद का युग था। युद्ध के भयंकर परिणामों को देखकर अनेक महापुरुष मानवतावाद का प्रचार कर रहे थे। प्रसाद की कामायनी और निराला की तुलसीदास रचनाएँ मानवतावाद की भावना से ओतप्रोत रचनाएँ हैं। छायावादी काव्य में राष्ट्रवाद की भावना भी संकीर्ण नहीं, अपितु मानवतावादी है।
राष्ट्रवाद की भावना संकीर्ण, संकुचित नहीं थी। यही कारण है कि छायावादी काव्य में मानव प्रेम, उदारता, करुणा और विश्व बंधुत्व की भावना आदि के दर्शन होते हैं। ऐसे उच्च गुणों के, उच्च मूल्यों के दर्शन हमें छायावादी कवियों के काव्य में होते हैं। पंत जी ने मानव प्रेम के विषय में कहा है, सुंदर है विहग, सुमन सुंदर मानव, तुम सबसे सुंदरतम। वेदना और निराशा। इस तरह से छायावादी कवि जो है उनके काव्य में जो है वेदना के भी हमें दर्शन होते हैं। छायावादी काव्य में वेदना और निराशा सर्वत्र अभिव्यक्त हुई है। कुछ आलोचक मानते हैं कि यह निराशा तत्कालीन वातावरण की देन है, क्योंकि उस समय भारत अंग्रेजों का गुलाम था और आंदोलन जो थे वह कहीं कहीं कमज़ोर पड़ रहे थे। और छायावादी कवि मानते थे कि वेदना और निराशा से ही काव्य उपजता है, आपदा को ही अवसर में बदला जा सकता है। और इसीलिए पंत जी कह लिखते हैं, वियोगी होगा वह पहला कवि, आह से उपजा हुआ होगा गान, उमड़कर आंखों से चुपचाप और बही होगी कविता अनजान। इस तरह से उन्होंने जो है एक दुखी मन से भी एक झरना काव्य का काव्य के रूप में उमड़ पड़ता है, ऐसा पंत कहते हैं। तो नारी प्रेम जो है, यहाँ पर हमने बात की कि पहले नारी का जो चित्रण था रीति काल में, वह मांसल वर्णन होता था। नारी को सिर्फ भोग की वस्तु माने जाते थे, लेकिन इन कवियों ने जो है नारी प्रेम और सौंदर्य चिंतन विशिष्ट रूप से किया। छायावादी कवियों ने नारी प्रेम और सौंदर्य के अनेक चित्र प्रस्तुत किए। नारी सौंदर्य का चित्रण कई कई दैहिक बन पड़ा है, लेकिन उतना नहीं। जिस तरह से जो है ये पंक्तियाँ देखिए, नील परिधान बीच सुकुमार, खुल रहा मृदुल अध खुला अंग। छायावादी कवियों ने नारी के करुणा, दया, ममता आदि भावों का भी सुंदर चित्रण किया है। प्रसाद ने नारी के विषय में लिखा है, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। स्वतंत्रता और प्रेम के बारे में यदि हम बात करें, स्वतंत्रता की जो भावना है उसकी यदि हम बात करें, छायावादी कवियों के काव्य में राष्ट्रीय जागरण का स्वर भी उन्मुख था। यह कवि अनेक स्थानों पर स्वतंत्रता का आह्वान करते थे। राष्ट्रीय आंदोलन का प्रभाव इन कवियों पर पड़ना स्वाभाविक था। प्रसाद के काव्य में तथा नाटक में दोनों में ही राष्ट्रीय भावना देखने को मिलती है। माखनलाल चतुर्वेदी की राष्ट्रीय भावना का एक उदाहरण देखिए, मुझे तोड़ लेना वनमाली, उस पथ पर तुम देना फेंक, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ आए वीर अनेक।
तो इस तरह से हम छायावादी काव्य की जो विशेषताएँ हैं, उन विशेषताओं की के अंतर्गत देख सकते हैं किस प्रकार जो अभिव्यक्ति थी वह व्यक्तिगत नहीं थी समाज की अभिव्यक्ति थी। रूढ़ियों से पुरानी जो चाहे वो नारी की मुक्ति हो, चाहे वो कविता की मुक्ति हो रूढ़ियों से मुक्ति दिलाई छायावादी कवियों ने। उनके काव्य में रहस्यवाद, प्रकृति प्रेम और नारी स्वातंत्र्य की भी भावना झलकती है। और हमने राष्ट्रीय भावना भी उनके जो कविताएँ जब हम पढ़ते हैं तो हमारे अंदर भी रोम रोम में देश के प्रति जो है प्रेम जाग उठता है। इस प्रकार की उन्होंने कविताओं की रचना की। अब हम छायावाद की प्रमुख शिल्पगत विशेषताओं पर बात करेंगे। तो छायावादी कवियों ने कल्पना को जो है नए सांचे में ढाला। पहले की जो इससे पहले जो कविताएँ लिखी जाती थी सिर्फ़ कल्पना पर आधारित हुआ करती थी। बताना मुश्किल होता था कि यह काल्पनिक है या यथार्थ सत्य है। तो कल कल्पना का झोंक जो है ज़्यादा हुआ करता था पहले की कविताओं में। तो अब जो है कल्पना को, कल्पना का सहारा तो लिया इन कव, कवियों ने, लेकिन उसका जो है उसे नए सांचे में उन्होंने ढाला। उनके कला पक्ष की अगर हम बात करें, कला पक्ष के दृष्टिकोण से भी छायावादी काव्य उतना ही उत्कृष्ट है जितना भाव पक्ष के दृष्टिकोण से। छायावादी काव्य में खड़ी बोली हिंदी अपने चरम उत्कर्ष पर पहुँच गई। इन कवियों की भाषा चित्रात्मक थी। काव्य भाषा जो है जब हम कविता पढ़ते थे, पढ़ते हैं तो हमारे सन्मुख जो है चित्र उपस्थित हो जाता है। तो इस तरह की उनकी भाषा। छंद से मुक्ति, इन कवियों ने जो है कोमलकांत शब्दावली का प्रयोग किया और सं, संस्कृत निष्ठ भाषा पर बल दिया। छंदों के दृष्टिकोण से छायावादी कवियों ने परंपराओं को तोड़ा है। निराला ने मुक्त छंद की नींव रखी। फिर फिर भी गेयता इन कवियों की कविताओं की प्रमुख विशेषता रही। भले ही उन्होंने छंदों या अलंकारों का जो है प्रयोग कम किया, लेकिन संगीतात्मकता, लयबद्धता इन कवियों की मुख्य विशेषता रही है। रहस्य भावना के कारण किन कवियों की कविताएँ, इन कवियों प्रतीकात्मक व सांकेतिकता इन कविताओं में मिलती है। इन कवियों ने शब्दालंकार, अर्थालंकार दोनों प्रकार के अलंकारों का प्रयोग किया है। तो इन कवियों ने अपने काव्य में अनुप्रास, यमक, श्लेष, पुनरुक्ति, रूपक, उपमा, उत्प्रेक्षा, आतिशयोक्ति, मानवीकरण आदि अलंकारों का सुंदर प्रयोग किया है। तो इस प्रकार जो है बिंब और प्रतीकों का, के माध्यम से भी अपनी बात कहने का प्रयत्न इन कवियों ने किया है। अब हम प्रमुख छायावादी कवि जो है उन पर एक नज़र डाल लेते हैं। जैसे कि हमने पहले बात की कि प्रमुख छायावादी युग के जो प्रमुख चार कवि है, जो जिन्हें हम चार स्तंभ कहते हैं छायावाद के पहले जो कवि है जयशंकर प्रसाद, ये कवि ही नहीं बिल्कुल बल्कि एक गद्यकार भी है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा, ये जो है मुख्य चार स्तंभ प्रमुख छायावादी कवि के। अब जयशंकर प्रसाद जी है, उनकी कुछ रचनाओं पर हम नज़र डालते हैं। उन्होंने उर्वशी की रचना की 1909 में, अयोध्या का उद्धार 1910 में, कानन कुसुम 1913 में प्रकाशित हुई, प्रेम पथिक 1913 में और करुणालय भी 1913 में ही प्रकाशित हुई। महाराणा का महत्व 1914 में प्रकाशित हुई उनकी कृति झरना, आंसू, लहर और कामायनी। कामायनी जो है वह छायावाद का बहुत ही महत्वपूर्ण महाकाव्य माना जाता है। छायावाद की महत्वपूर्ण कृतियों में कामायनी का नाम आता है। तो इस तरह से आंसू जो है वह छायावादी पहली कविता मानी जाती है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनके जो चार संग्रह हैं, अनामिका, परिमल, गीतिका। अनामिका का प्रकाशन 1923 में हुआ, परिमल 1930 में, गीतिका 1936 में और तुलसीदास जो है इनकी लंबी कविता है 1938 में प्रकाशित हुई। अगले जो कवि है सुमित्रा नंदन पंत, जिन्हें हम प्रकृति के चितेरे कवि भी कहते हैं, प्रकृति के सुकुमार कवि के नाम से ये जाने जाते हैं। उच्छ्वास 1920 में इन्होंने लिखा, सॉरी 1920 में प्रकाशित हुई। ग्रंथि 1920 में, वीणा 1927 में, पल्लव, पल्लव की जो भूमिका है बहुत ही महत्वपूर्ण रही छायावाद के लिए, छायावाद का जो अभिप्राय स्पष्ट करने के लिए। तो पल्लव जो है सुमित्रा नंदन पंत की 1928 में प्रकाशित हुई। गुंजन 1932 में, गुंजन को उनका अंतिम छायावादी काव्य संग्रह कहा जा सकता है। अब अगर हम बात करें महादेवी वर्मा की, महादेवी वर्मा की जो रचनाएं हैं, निहार 1930 के अंतर्गत, रश्मि 1932 में प्रकाशित हुई, नीरजा 1935 में, सांध्यगीत 1936 में, यामा 1940 में। इस प्रकार महादेवी वर्मा की जो है रचनाएं, काव्य कृतियाँ प्रकाशित हुई।
तो इस तरह से हम कह सकते हैं मित्रों कि छायावादी कवियों ने स्थूल सौंदर्य की अपेक्षा सूक्ष्म सौंदर्य का ही अंकन किया है, जिसमें स्थूलता, अश्लीलता अश्लीलता और नग्नता नहीवत है। छायावादी कवि रूढ़ी, मर्यादा और नियमबद्धता का स्वीकार नहीं करते। जहाँ परवर्ती कवियों ने कहीं राधा, पद्मिनी, उर्मिला के माध्यम से प्रेम की व्यंजना की है तो इन कवियों ने निजी प्रेमानुभूति की व्यंजना की है। इनके वर्णनों में विरह का रुदन अधिक है। हृदय की सूक्ष्माति सूक्ष्म भावनाओं को साकार रूप में प्रस्तुत करना छायावादी कविता का सब सब सबसे बड़ा कार्य है। कहा जा सकता है कि छायावाद आधुनिक हिंदी कविता का स्वर्ण युग है। जिस तरह से हमने पहले भी कहा, छायावादी कवियों ने खड़ी बोली को चरम उत्कर्ष प्रदान किया। हिंदी कविता की नई प्रतिष्ठा, हिंदी कविता को नई प्रतिष्ठा मिली और प्रसाद पंत निराला, महादेवी वर्मा जैसे महान कवियों ने इस काल को, हिंदी कविता को नए आयाम तक पहुंचाया। इस कविता, इस काल की कविता को पढ़कर पहली बार लोगों ने माना कि खड़ी बोली का माधुर्य ब्रज या अवधि से कम नहीं है। आधुनिक काल का सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य कामायनी इसी काल की देन है। तो इस तरह से मित्रों, आज के व्याख्यान को हम यहीं समाप्त करते हैं। आज्ञा चाहती हूँ। धन्यवाद।
स्वाध्यायः परमं तपः।